विश्व कप सेमीफाइनल एक ऐसा मंच जहां खिलाड़ियों का पिछला प्रदर्शन मायने नहीं रखता है, एक ऐसा मंच जो कई खिलाड़ियों का भविष्य तय करता है, एक ऐसा मंच जहां जीत के लिए खेल के साथ किस्मत की भी भागीदारी होती है, जिसका सबूत है दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार ग्यारह विश्व कप सेमीफाइनल में भारत की हार। दोस्तों, narad tv की खास श्रृंखला rewind world cup दो हज़ार ग्यारह के आज के एपिसोड में हम रोशनी डालेंगे पिछले दशक में भारत के पहले विश्व कप सेमीफाइनल मैच के यादगार लम्हों पर। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जानकारी उन दर्शकों के लिए जो शेयर मार्केट में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं।
दोस्तों, अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Upstox आपको मुफ्त में डीमैट अकाउंट खोलने का मौका देता है। इसमें आप मात्र सौ रुपए से अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। आप म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपने पिछले तीस दिनों में कितनी ट्रेडिंग की है इसका कोई ब्रोकरेज नहीं होगा। आपको बता दें कि भारत के प्रतिष्ठित व्यापारी रतन टाटा जी खुद इसमें इन्वेस्टर के रूप में जुड़े हैं, इसीलिए ये एक विश्वसनीय संस्था है। यहाँ आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी पैसा कमा सकते हैं। और तो और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप यहाँ इंडसइंड बैंक में मुफ्त में एक जीरो बैलेंस का अकाउंट भी खोल सकते हैं, वो भी बड़ी आसानी से। और आप अपने बर्थडे या अपनी एनिवर्सरी के दिन के न्यूमेरिकल नंबर्स को अपने अकाउंट नंबर के रूप में भी चुन सकते हैं। इसके अलावा Upstox जल्द ही ग्लोबल इन्वेस्टमेंट नाम का एक ऑप्शन लाने वाला है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय कंपनीज जैसे एप्पल, गूगल, अमेजॉन और टेस्ला जैसी कंपनीज में इन्वेस्ट करने की परमिशन भी देगा। आपको बस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करना है और आसानी से अपने लिए ऑनलाइन डीमैट अकाउंट खोलना है। यदि आपको डीमैट अकाउंट खोलते समय कोई असुविधा या संदेह होता है तो Upstox टीम आपको खुद कॉल करेगी और अकाउंट खोलने में आपकी मदद करेगी। तो जल्दी कीजिए और डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाइए।
दोस्तों, विश्व कप सेमीफाइनल मैच का दबाव वैसे ही बहुत अधिक होता है, ऊपर से वो मुकाबला पाकिस्तान जैसे चिर प्रतिद्वंदी के विरुद्ध घरेलू दर्शकों के सामने हो तो अपने जज्बातों पर काबू कर पाना ही खिलाड़ियों के लिए सबसे बड़ी चुनौती रहती है। ऐसे में तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और पाकिस्तानी प्रधानमंत्री यूसुफ रजा गिलानी के पहुंच जाने से मैच का कूटनीतिक महत्व भी बढ़ गया था। आसान लफ्जों में कहें तो दो हज़ार ग्यारह विश्व कप सेमीफाइनल मैच से पहले माहौल गरमाया हुआ था। भारतीय टीम पूरी तरह दबाव में थी क्योंकि पाकिस्तानी टीम अपना आखिरी लीग मैच ऑस्ट्रेलिया से और quarter final match West Indies से एक तरफा अंदाज में जीतकर भारत के सामने सेमीफाइनल में खड़ी थी। खेल कैसे जुनून बन जाता है, इसका मोहाली सेमीफाइनल से बढ़िया उदाहरण नहीं हो सकता है। यह एक ऐसा मुकाबला था जो सारी हदें पार करके बहुत हद तक एक उन्माद वाला माहौल तैयार कर चुका था। इस उन्माद में भारत और पाकिस्तान के प्रशंसक कुछ भी कर जाने को तैयार थे। इस तनावपूर्ण उन्माद के बीच आज से ठीक दस साल पहले मोहाली में ढाई बजे विश्व कप दो हज़ार ग्यारह सेमीफाइनल शुरू हुआ। मोहाली में मैच से पहली रात जोरदार आंधी के साथ अच्छी बारिश हुई थी और पिच क्यूरेटर दलजीत सिंह ने ओस के फैक्टर का महत्व पहले ही बता दिया था, यानी पहले गेंदबाजी करने वाली टीम को फायदा हो सकता था। ऐसे में टॉस पर सभी की नजरें थीं और टॉस जीता भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह dhoni ने। लेकिन dhoni ने सबको चौंकाते हुए पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। अच्छी गेंदबाजी कर रहे अश्विन की जगह आशीष नेहरा को टीम में शामिल कर सबको हैरान कर दिया। वो तनाव जिसकी बात हमने वीडियो की शुरुआत में की थी, वो टॉस के समय साफ देखने को मिल रहा था। दरअसल टॉस के वक्त मैच में खेल रही प्लेइंग इलेवन की एक सूची मैच रेफरी को देनी होती है। भारतीय टीम के कप्तान dhoni ने उस सूची पर साइन ही नहीं किए थे, जबकि पाकिस्तानी टीम की सूची पर अफरीदी की जगह टीम मैनेजर इंतखाब आलम के दस्तखत थे। तमाम गलतियों, तनाव और दुआओं के बीच भारतीय बल्लेबाजी की शुरुआत हुई। उमर गुल के एक ओवर में पांच चौके ठोककर सहवाग ने अफरीदी और गुल को सोचने पर मजबूर कर दिया। सहवाग के चौकों की बरसात बहुत देर तक नहीं चली और पच्चीस गेंदों में नौ चौकों की मदद से अड़तीस रन बनाकर सहवाग रियाज की गेंद पर एल बी डब्ल्यू हो गए। सहवाग ने अंपायर के फैसले को चुनौती देते हुए रिव्यू भी लिया, लेकिन अंपायर का फैसला सही साबित हुआ। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए गंभीर ने सचिन के साथ मिलकर पारी को आगे बढ़ाया और स्कोर एक सौ सोलह रन तक पहुंचाया। यहीं गंभीर सत्ताईस रन बनाकर आउट हो गए। चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए युवा virat kohli ने अभी नौ रन ही बनाए थे कि वो भी वहाब की गेंद पर उमर अकमल को कैच दे बैठे। अगली ही गेंद पर वहाब ने पिछले मैच के हीरो रहे युवराज को इनस्विंग यॉर्कर पर बोल्ड कर भारतीय टीम को तगड़ा झटका दिया। इसके बाद कप्तान dhoni ने सचिन का साथ निभाया। दूसरी ओर सचिन को लगातार जीवन दान मिल रहे थे और इसका फायदा उठाते हुए वे सौवें शतक की ओर अग्रसर थे, लेकिन अफरीदी ने अजमल की गेंद पर सचिन का कैच लपक कर उन्हें शतक से वंचित कर दिया। सचिन ने एक सौ पंद्रह गेंद में ग्यारह चौके लगाकर पचासी रन बनाए थे। इस पारी में सचिन को पांच जीवन दान मिले थे, जिन्हें याद करते हुए उन्होंने कहा था, लगता है भगवान मुझ पर मेहरबान थे। यह ऐसा था जो मेरे साथ पहले कभी नहीं हुआ था। सचिन के बाद सबकी उम्मीदें dhoni पर टिकी थीं, लेकिन dhoni बिना कुछ खास किए पच्चीस रन बनाकर आउट हो गए। भारतीय टीम का स्कोर छह विकेट के नुकसान पर दो सौ पाँच रन था। यहां से रैना ने भज्जी और जहीर के साथ समझदारी से बल्लेबाजी करते हुए भारतीय पारी को आगे बढ़ाया। टीम इंडिया के लिए अच्छी बात यह थी कि भारत ने आखिरी पावर प्ले में तिरालीस रन बटोरे थे, जिसमें रैना के उनतालीस रनों का खास योगदान था। भारत ने पूरे पचास ओवरों में नौ विकेट खोकर दो सौ साठ रन बनाए। पाकिस्तान की ओर से वहाब रियाज ने पांच विकेट लेकर सनसनी बटोरी। अब पाकिस्तान को फाइनल में प्रवेश करने के लिए दो सौ इकसठ रन बनाने थे और भारत को दो सौ इकसठ रन बचाने थे। दो सौ इकसठ रनों के जवाब में पाकिस्तान की ओर से कामरान अकमल और मोहम्मद हफीज ने अच्छे शॉट्स लगाकर तेज शुरुआत की, मगर भारतीय गेंदबाजों ने जल्द ही रन गति पर लगाम कस दी। जहीर ने अकमल को युवराज के हाथों कैच कराकर भारत को पहली सफलता दिलाई। अच्छी लय में दिख रहे मोहम्मद हफीज मुनाफ की गेंद पर तिरालीस रन बनाकर आउट हो गए। युवराज ने बल्लेबाजी की नाकामी को गेंदबाजी में पूरा किया युवराज ने पहले पाकिस्तानी बल्लेबाज की जान कहे जाने वाले यूनिस खान को आउट कर भारत को तीसरी सफलता दिलाई। फिर फॉर्म में चल रहे असद शफीक को बोल्ड कर पाकिस्तान को चौथा झटका दिया। एक सौ छह के स्कोर पर पाकिस्तान के चार विकेट गिर गए थे, लेकिन अब भी पाकिस्तान की लंबी बैटिंग लाइनअप की वजह से भारत की मैच पर मजबूत पकड़ नहीं हो पाई थी। यही उमर अकमल ने दो छक्के लगाकर खतरे के संकेत दे दिए थे, लेकिन इस खतरे पे भज्जी ने आर्म बॉल फेंक कर लगाम लगाई और उमर सिर्फ चौबीस गेंदों में उनतीस रन बना पाए। नंबर सात पर बल्लेबाजी करने आए खतरनाक ऑलराउंडर अब्दुल रज्जाक को मुनाफ पटेल ने बोल्ड कर भारतीय खेमे में और जोश पैदा किया। फिर हरभजन ने अफरीदी को फुल टॉस गेंद पर आउट कर पाकिस्तान को मैच से बाहर कर दिया। पाकिस्तान का स्कोर कार्ड सात विकेट पर एक सौ चौरासी रन दिखा रहा था। भारत की जीत सुनिश्चित हो चुकी थी। नेहरा ने रियाज और गुल को आउट कर करिश्मे की संभावना भी खत्म कर दी। एक तरफ मिसबाह ने तगड़े शॉट जरूर लगाए, लेकिन उनके बनाए छप्पन रन बस उन्हें अखबारों में इज्जत दिला सकते थे। और आखिरी ओवर में वो भी जहीर की गेंद पर लॉन्ग ऑन में खड़े कोहली को कैच थमा बैठे। भारत मैच उनतीस रनों से जीत गया और पाकिस्तान को रौंदते हुए भारत ने फाइनल का टिकट प्राप्त कर लिया। सचिन तेंदुलकर को पचासी रनों की जुझारू पारी के लिए मैन ऑफ the match का अवार्ड मिला। इस तरह भारत ने श्रीलंका के साथ दो हज़ार ग्यारह विश्व कप फाइनल में अपनी जगह बना ली। भारत ने अट्ठाईस सालों में तीसरी बार विश्व कप फाइनल में जगह बनाई। सेमीफाइनल से ट्रैक पर आई भारतीय टीम क्या इतिहास रच पाएगी? अपने ही घर में विश्व कप जीतने वाली पहली टीम बन पाएगी? और ऐसा करने में क्या-क्या चुनौती पेश होगी? इन सभी सवालों का जवाब लेकर हम मिलेंगे rewind world cup दो हज़ार ग्यारह के अंतिम एपिसोड में। दोस्तों, तब तक आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और ये तय करें कि इस सीरीज का आखिरी एपिसोड सबसे कामयाब एपिसोड साबित हो जाए। साथ ही हमें कमेंट बॉक्स में यह भी बताएं कि दो हज़ार ग्यारह विश्व कप के दौरान आप जिंदगी के किस पड़ाव में थे। और अगर आप भी शेयर मार्केट में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जरूर जाएं।
पुण्य कथा सिया राम की सुनाने, गाथा महाभारत के महासंग्राम की गाने, अनेकों पावन पौराणिक कथाओं का लेके उपहार narad tv आ रहा है आपके द्वार। narad tv प्रस्तुत करता है नारद वाणी, सनातन धर्म की अनेकों अद्भुत गाथाओं और जानकारियों से भरपूर अनूठा मंच। तो अभी सब्सक्राइब करें नारद वाणी यूट्यूब चैनल को।